फिर जीरो से शुरुआत करेगी अनुपमा, प्रोमो वीडियो में मिला यह मेजर हिंट। अनुपमा की एक छोटी सी गलती उसे इतनी भारी पड़ेगी, यह शायद किसी ने नहीं सोचा था। उसका कुछ देर के लिए रेस्तरा से बाहर जाना इतनी बड़ी मुसीबत ले आया है कि अब ये कहना मुश्किल है कि रेस्तरा बच पाएगा या नहीं। नए प्रोमो वीडियो की माने तो अब अनुपमा के रेस्तरा के बचने की उम्मीद न के बराबर है। ऐसा इसलिए क्योंकि नए प्रोमो वीडियो में अनुपमा की हालत बता रही है कि उसके पास अब कुछ खास बचा नहीं है। इतना ही नहीं, उसके डायलॉग भी इस बात की गवाही दे रहे हैं। जो प्रोमो वीडियो लगातार शो के बाद दिखाया जा रहा है, उसमें अनुपमा फिर एक बार लुटी पिटी सी नजर आ रही है। वो ये सोचकर इंडिया के लिए रवाना हो रही है कि अब यहाँ उसके पास कुछ करने को है नहीं, ऐसे में कम से कम टीटू और डिम्पी के किया हुआ वादा ही पूरा करे। लेकिन किस्मत ने उसके लिए कुछ और मुश्किलें खड़ी कर रखी हैं। वनराज शाह अनुपमा से शादी में आने से यह कहकर इनकार कर देगा कि उसने वैसे ही पूरी दुनिया में उनके परिवार की बेइज्जती करवा दी है। सब कुछ छोड़कर फिर भारत लौटेगी अनुपमा। यूं तो ये प्रोमो वीडियो पिछले कुछ दिनों से लगातार दिखाया जा रहा है, लेकिन अब सोशल मीडिया पर फैन थ्योरीज की माने तो अनुपमा फिर एक बार जमीन पर आ गिरी है और अब उसे फिर सब कुछ जीरो से स्टार्ट करना होगा। जाहिर तौर पर रेस्तरा की इमेज बुरी तरह प्रभावित हुई है और ऐसे में शायद ही कोई उस रेस्तरा में खाना खाना चाहेगा, क्योंकि इतने बड़े स्तर पर कई फूड क्रिटिक ने रेस्तरा की बुराई की है तो इसकी इमेज को शायद ही इतनी जल्दी रिवाइवल मिले। अब देखना होगा कि अनुपमा यहाँ से आगे क्या करती है। मेकर्स क्यों लाए रेस्तरा की बदनामी वाला सीन? क्या यशदीप का गुस्सा शांत होगा? अगर हाँ, तो क्या अनुपमा और यशदीप मिलकर कोई नया काम शुरू करेंगे? और अगर नहीं तो अब अनुपमा की किस्मत उसे कहाँ लेकर जाएगी? बहुत से ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब अभी दर्शकों को मिलना बाकी हैं। इसी बीच इंडिया में भी बहुत कुछ चल रहा है। माना जा रहा है कि रेस्तरा में हुए बवाल वाले सीक्वेंस के बहाने मेकर्स कहानी को इंडिया लेकर आना चाहते हैं ताकि अनुपमा फिर एक बार वनराज शाह के परिवार में आ सके और यहाँ पर नए तरह का ड्रामा दिखाया जा सके। फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।